अलो फ्रेंज स्वाबत है आपका डोलीन किचन में फ्रेंज आज में बनाऊंगे काढ़ा क्योंकि बारिस का मौसम है और ऐसे मौसम में सर्दी जुखाम होना आम बात है कभी-कभी सर्दी जुखाम इतना बढ़ जाता है कि लागातार हम मैडेशीन खाते हैं फिर भी सही नही सर्दी जुखाम बिल्कुल गायब हो जाएगा तो कढ़ा बनाने के लिए मैंने एक छोटा चम्मच चाय पत्ती लिया है एक छोटा चम्मच अजवाइन लिया है आठ से दस काली निच चार से पांच लॉंग दो हरी लाइची एक टुकड़ा अधरग गुड और तुलसी के पते तुलसी में सो से भी ज्यादा पोसक तब तो पाये जाते हैं और एक ग्लास मैंने यहाँ पर पानी दिया है पानी को हम गैस पे रख देंगे गरम होने के लिए जब तक पानी गरम हो रहा है तब तक हम लौंग इलाइची और अधरग को बारि हुट लेंगे पानी गरम हो चुका है पहले हम चैपत्ति को डाल दिएगे अधरग काली मर्च लॉंग इलाइची इसको मैंने बारिख कूटा था इसको भी देंगे उबाल आ गया है अजवाइन डाल देंगे फ्रेंट्स अजवाइन बहुती गरम होता है यह सर्दी जुखाम काटने में बहुती फायदे मंद होता है तुलसी के पत्ते भी डाल देंगे और गुड़ को भी डाल देंगे अगर आप गुड़ नहीं डालना चाहें तो क कि हमारा पानी आधाना हो जाए यह कड़ा आप चाहें तो बच्ची बूढ़े या बड़े किसी को भी वह बना के दे सकते हैं दिन में दो से तीन बार पीजे शर्दी जुखाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और इसको बना के आप रख सकते हैं और दो से तीन बार पी सकते हैं लेकिन अगर सुबर पीएंगे तो ज्यादा फायदा करेगा तो देखिए फ्रेंस काड़ा अच्छे से पक चुका है इसका पानी बिल्कुल आधा हो चुका है अब इसको छान लेंगे फ्रेंस अगर आपके घर में किसी को सर्दी जुखाम हुआ है तो जरूर बनाईए और दिन में जरूर एक बार ऐसे काड़ा बना के पूरे परिवार को पिलाईए और खुद पीजिए सर्दी जुखाम कभी नहीं होगा तो आई गूब आपको मेरी आज के वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें सेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी मिलते अगले वीडियो में नई वीडियो के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग